नमस्कार दोस्तों, यदि आपको bank द्वारा किसी भी प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है या N B F C से आपको किसी प्रकार की प्रॉब्लम हो रही है और बार बार bank जाने के बावजूद आपकी समस्याओं का समाधान नहीं मिल पा रहा है, तो दोस्तों आप किसी भी bank के खिलाफ कंप्लेंट दर्ज करवा सकते हैं। चाहे आपकी समस्या bank लोन से संबंधित हो या credit कार्ड से या चेक भुगतान से या इंटरनेट बैंकिंग या मोबाइल बैंकिंग से या ए टी एम कार्ड या एक खाते से दूसरे खाते में पैसा ट्रांसफर करने से रिलेटेड या bank से संबंधित कोई समस्या हो, इसे आप R B I को रिपोर्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है। इस वेबसाइट का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। उस लिंक पर क्लिक करके इस वेबसाइट पर आप डायरेक्टली आ सकते हैं। वेबसाइट पर आने के बाद वेबसाइट का इंटरफेस कुछ ऐसा होगा। यहाँ पर आपको फाइल ए कंप्लेंट का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ लिखा हुआ है इस पोर्टल पर आप डायरेक्टली कंप्लेन नहीं कर सकते हैं। सबसे पहले आपको अपने bank में कंप्लेन करना होगा। अगर वहाँ से तीस दिनों के अंदर आपको सलूशन नहीं मिलता है तब आप R B I को कंप्लेन कर सकते हैं। कंप्लेन करने के लिए आपको दिए हुए कैप्चा को फिल करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको अपना नाम फिल करना है, यानी जो कंप्लेन कर रहा है उसका नाम फिल करना है। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर फिल करना है और उसके बाद गेट ओ टी पी पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओ टी पी आएगा, उस ओ टी पी को यहाँ फिल करना है। ओ टी पी फिल करने के बाद आपको वैलिडेट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपका नाम और मोबाइल नंबर ऑलरेडी दिया हुआ है। यहाँ पर आपको अपना ईमेल I D fill करना है और उसके बाद आपको अपने कंप्लेंट की कैटेगरी सिलेक्ट करनी है। आपको अपने अनुसार कैटेगरी सिलेक्ट कर लेनी है। यहाँ पर आपको अपना एज बताना है और उसके बाद आपको अपना जेंडर बताना है और उसके बाद आपको अपने स्टेट का नाम सिलेक्ट करना है और फिर आपको अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको अपना एड्रेस फिल करना है और यहाँ पर आपको अपना पिन कोड सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको एंटिटी नेम में आपको अपने bank का नाम सिलेक्ट करना है। इसके लिए आपको अपने bank के नाम को टाइप करना है और इसे सिलेक्ट करना है। अगर आपका कंप्लेंट cred कार्ड से रिलेटेड है तो येस करना है और नहीं है तो नो करना है। और उसके बाद आपको स्टेट सेलेक्ट करना है जिस स्टेट में आपका bank है और उसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है।
डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको अपना ब्रांच का नाम सेलेक्ट करना है। अगर आप अपना कंप्लेंट खुद कर रहे हैं तो नो पर क्लिक करना है। अगर आप RBI को कंप्लेंट पहली बार कर रहे हैं तो नो पर क्लिक करना है। अगर आपका कंप्लेंट मैनेजमेंट और एग्जीक्यूटिव के अगेंस्ट है तो येस पर क्लिक करना है, अन्यथा नो पर क्लिक करना है। अगर आपका कंप्लेंट डिस्प्यूट से रिलेटेड है तो येस पर क्लिक करना है, अन्यथा नो पर। इस पर भी आपको नो पर क्लिक करना है और इसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब आपको अपने कंप्लेंट के लिए प्रूफ देना है। यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर फिल करना है, यहाँ पर आपको ट्रांजैक्शन या रेफरेंस नंबर फिल करना है और यहाँ पर कंप्लेंट के बारे में बताना है और प्रूफ के तौर पर डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए यहाँ सेलेक्ट फाइल पर क्लिक करना है और डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करके अपलोड कर देना है और फॉर्म कम्प्लीटली फिल होने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका फॉर्म RBI को सबमिट हो जाएगा और जल्द से जल्द समस्या का समाधान मिल जाएगा। तो दोस्तों, यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट में बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। अगर वहीं आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।